छेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम सीखेंगे यह design को आप किसी भी प्रोज्चर्ड में अपलाई कर सकते हैं लेजी चैण या छब्च्छों के स्वर्टर में भी आप इसको डाल सकते हैं यह design एक सिलायू का design है आईू शीखते हैं इदर थोड़ी सी मैंने पट्टी बना रखी है और एक सिलाई सीधी और एक सिलाई उल्टा बना रखा है अब हम एक सिलाई सीधी सीधी करके बना लेंगे उल्टी सिलाई में डिजैन बनना है अब हम एक सिलाई सीधी सीधी करके कम्प्टीट कर लेंगे यह सिलाई हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब उल्टी सिलाई में हम दिजैन बनाएंगे एक फंदा उल्टा और तीन फंदों का हम वापस तीन फंदा बनाएंगे इस तरह से अपनी तरव लपेटा उल्टा लपेट के तीन फंदी वापस बन गए हमारे फिर एक फंदा सीधा ने सौरी उल्टा और फिर तीन फंदे के वापस हम तीन फंदे बनाएंगे उल्टा बनाया फंदे को इस तरह लपेटा फिर एक बार और उल्टा बना दिया तो ये तीन फंदे वापस बन गए हैं एक फंदा उल्टा फिर तीन फंदों का तीन फंदे बनाने हैं इस तरह से गुमाके लेके फिर इसको उल्टाई बना लिया एक फंदा उल्टा फिर यहां भी तीन फंदों का इस तरह से हमने बनाना है तीन फंदों का वापस तीन फंदे अब सीधी स्लाई हम सीधा सीधा ही करके बना लेंगे सीधी स्लाई सब सीधी सीधी करके बना लेंगे एक शिधा का डिजैन है यह उल्टी साइट में हमने डिजैन बनाना है सीधी स्लाई हम सीधा सीधा करके कम्प्लीट कर लेंगे इस तरह से बन के आता अब उल्टी सिलाई में हम यह तीन यह तीन इखट्टे वापस इसको तीन बनाएंगे यह तीन एग इधर से एग इधर से एक सेंटर वाला जमने एक सीधा बना रखा था इन तीनों में डिजैन बनेगा एक फंदा उल्टाए यह हम दो फंदे उल्टे बना लेंगे अब इन तीनों में डिजैन बनेगा अब इन तीनों को हम तीन फंदे लेके वापस तीन फंदे बनाएंगे तीन फंदा उल्टा फंदा अपनी तरफ इस तरह से बनाना है एक फंदा उल्टा फंदा अपनी तरफ वापस तीन फंदे यह बन चुके हमारे फिर एक फंदा उल्टा इसी तरह से हम सारी शिलाई बना लेंगे फंदा अपनी तरह और इस फंदे को उल्टा बना देंगे यहां पर दो फंदे उल्टे इस साइड वाला है इसको हम उल्टा ही बना लेंगे सीधी से लाइब सीधी सीधी करके कमप्टीट कर लेंगे बहुत ही खुसरत डिजैन है आप इसको किसी भी प्रोजेक्टर अप्लाई कर सकते हैं इस तरह से यह बन के आता है इस तरह से बन के आता फ्रेंशी बहुत ही खुसरत लगता है डिजैन थेंक यू फिर मिलते एक नहीं वीडियो के साथ झाल